नमस्कार, सोशल संवाद में स्वागत है। मैं शशि भूषण। अभी इस देश में बड़ी एक गंभीर मुद्दा है जिस पर चारों तरफ से चर्चा हो रही है, मुफ्तखोरी। प्रधानमंत्री ने कुछ दिन पहले कहा था कि जो इस देश में रवड़िया बांटने का कल्चर है उसे बंद करना होगा। इसके बाद देश भर में जो मुफ्तखोरी की जो है चर्चा होने लगी, फ्रीबी की, और ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुंच गया है। सुप्रीम कोर्ट भी इसमें कई तरह की बातें हो रही है और उस पर पूरे देश में ये चर्चा हो रही है कि जो आम आदमी के लिए तरह तरह की घोषणाएं होती है, जैसे आपने देखा कि अभी पाँच किलो अनाज मिल रहा है, कहीं बिजली, कहीं फ्री, अलग अलग सरकारें अलग अलग तरह की घोषणा कर रही है। तो कुछ लोगों का कहना है कि इससे देश से इस देश का आर्थिक जो अर्थव्यवस्था है वो ख़राब हो रहा है, इसलिए कि मुफ्तखोरी कल्चर का अगर बढ़ावा देगा तो देश श्रीलंका के तरह हो जाएगा। इस तरह के तर्क दिए जा रहे हैं। लेकिन इससे इतर एक सवाल ये है कि जो आम आदमी को अगर कोई सुविधाएं अगर इस देश में दी जा रही है तो वो अगर मुफ्तखोरी है, लेकिन दूसरी तरफ इस देश में जो एक एलिट क्लास है, जो रसूखदार है, उसके लिए तमाम चीज़ें तरह के दी जा रही हैं। जैसे आपने देखा होगा एग्जाम्पल के रूप में कि एक रुपये की एक रुपये में सैकड़ों एकड़ ज़मीन उपलब्ध कराई जा रही है बिजनेस के लिए। कभी कॉरपोरेट का जो टैक्स कम कर दिया जाता है ताकि उद्योगपतियों को राहत मिले। दूसरी तरफ आपने ये भी देखा होगा कि कभी-कभी जब मंदी आती है तो उनके लिए बेल आउट पैकेज दिया जाता है हज़ारों करोड़ का, तो क्या वो मुफ्तखोरी नहीं है? उसके साथ आपने ये भी देखा होगा कि इस देश में उनके लिए कई तरह की योजनाएं तैयार किया जा रही है जो रसूखदार हैं। और इस देश में एक और एलिट क्लास है जो हमारे जनप्रतिनिधि हैं, सांसद हैं, विधायक हैं, मंत्री हैं, उनके लिए भी कई तरह की फ्री योजनाएं चल रही है। तो क्या वो मुफ्तखोरी नहीं है? क्या उससे इस देश की अर्थव्यवस्था खराब नहीं हो रहा? क्या वो आर्थिक बोझ नहीं है? केवल जो आम आदमी के लिए दिया जाना वाला पाँच किलो अनाज अगर और बिजली और पानी फ्री की घोषणा, हालांकि वो भी फ्री नहीं होता है, एक तरह कहने के लिए केवल वो चुनावी एक तरह से जुमला होता है, कहने के लिए फ्री होता है, लेकिन दूसरी तरफ टर्म एंड कंडीशन जिस तरीके से आप देखते हैं ना, मल्टीनेशनल कंपनियां कई चीज़ें फ्री करती हैं लेकिन उसमें टर्म एंड कंडीशन होता है इंश्योरेंस कंपनियों में भी। उसी तरीके से कहने के लिए राजनीतिक रूप से ज़रूर वो फ्री होता है, लेकिन उसमें टर्म एंड कंडीशन होता है। तो आम आदमी के लिए इस देश में कुछ भी फ्री नहीं होता, एक तरफ दिया जाता है, दूसरे हाथ से लिया जाता है। लेकिन मेरा कहना है कि आप एलिट क्लास के लिए, जिसके लिए लाखों करोड़ का लोन राइट अप कर देते हैं, तब देश की आर्थिक अर्थव्यवस्था खराब नहीं होता। क्या वो देश के लिए अर्थ जो है आर्थिक बोझ नहीं होता? लेकिन आप पाँच किलो अनाज और कुछ यूनिट बिजली और पानी आप देते हैं तो वो इस देश के लिए मुफ्तखोरी हो गया और रेवड़ी बांटने के जैसा हो गया। एक बात और भी कहना है कि इस देश की जो आर्थिक बोझ है या अर्थव्यवस्था खराब है, इस देश के आम आदमी का दोष नहीं है। इस देश का अर्थव्यवस्था खराब होने के पीछे अगर सबसे बड़ा दोष है तो उन घोटालाबाजों को जो इस बैंक के लाखों करोड़ रुपया लेकर भाग जा रहे हैं। इस देश की अर्थव्यवस्था खराब होने के पीछे उन पॉलिटिकल पार्टियों का हाथ है जो इस सत्ता बनाने और बिगाड़ने के लिए पानी के तरह पैसे बहा रहे हैं, एम पी एम एल ए और एम पी खरीदे जा रहे हैं और इस जो पॉलिटिकल कल्चर है जिस तरीके का, उसके वजह से देश की अर्थव्यवस्था खराब हो रहा है, जहां पर एक एक रैली और एक एक जो है आपकी आपके जो है सड़क मार्च के लिए सौ सौ करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं, वो वो इस देश के लिए बोझ है, उस कल्चर का दोष है। तो अगर बात करनी है तो उस पर करिए, आम आदमी का देने वाला जो चीज़ है वो मुफ्त नहीं है। तो आप अगर इस बात से सहमत हो तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा। अपने सहयोगी श्री राममूर्ति के साथ शशि भूषण, सोशल संवाद न्यूज़, झारखण्ड।